Hello friends and welcome to my channel Anita Shiksha. मैं हूं डॉक्टर अनीता और आज मैं आपके लिए एक और कहानी के साथ आई हूं और इस कहानी को सुनने वाले सभी प्यारे बच्चों, मेरे भाई बहनों और मेरे सभी मित्रों से और जो भी इस कहानी को देख रहा है स्क्रीन पे और सुन रहा है, मेरी आवाज़ आप तक, आप लोगों तक पहुंच रही है, ये मेरे लिए बहुत खुशी और गर्व की बात है। तो चलिए कहानी स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोगों के लिए वैसे कहानी की जो मैंने जो सीरीज़ शुरू करी है, इसमें सबसे पहले एक कहानी मैं अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपको आज की कहानी पसंद आए तो आप उस पहले वाली कहानी को भी ज़रूर सुनिएगा और आगे आने वाली कहानियों को भी अगर आप सुनना चाहते हैं तो आप लोग मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही नई कहानी मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँ उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और आपके परिवार में जो अंग्रेज़ी पढ़ने वाले बच्चे हैं, आप उनको बताइए कि वो मेरे चैनल से घर पे बैठे-बैठे छठी से बारहवीं तक की अंग्रेज़ी भी पढ़ सकते हैं और जो बच्चे रीट की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो लोग भी इंग्लिश पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इस कहानी को। आत्मीय स्वजन, आशा है आप स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। आप अपना ध्यान रखिएगा। आज के दिन की शुरुआत फिर एक कहानी से। ये जो कहानी है ये हमारे भाई साहब शिव शंकर शर्मा जी के द्वारा लिखी हुई है। उन्होंने ये मुझे भेजी थी, तो मुझे लगा कि इस कहानी को मैं आप लोगों के साथ में भी शेयर करूं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी लगी मुझे और मेरे दिल को छू गई ये कहानी, क्योंकि ऐसा प्राय आजकल देखा जाता है कि इस तरह की जो परिस्थितियां हैं वो परिवारों में होने लगी हैं। तो एक परिवार को किस तरह से संगठित रखना है वो आप इस कहानी को जब पढ़ेंगे तो आपको प्रेरणा मिलेगी। तो चलिए सुनते हैं कहानी। एक परिवार में चार बहुएं थीं, पर सास ससुर को सबसे ज़्यादा छोटी वाली पसंद थी, क्योंकि वो समझदार और चतुर थी। अनेक ऐसे प्रसंग आए जब उसने परिवार को संकट से उबारने में अहम भूमिका निभाई। उसके जेठ और अन्य परिवार के जन भी उसकी भूरी भूरी प्रशंसा करते थे, जिसके कारण तीनों बहुएं उससे ईर्ष्या करने लगी। अब परिवार में आप देखिए, अगर एक बहू को ज़्यादा सम्मान मिलेगा या ज़्यादा उसकी तारीफ़ की जाएगी तो ये स्वाभाविक है कि बाकी की जो बहुएं हैं वो उनके मन में ईर्ष्या का भाव पैदा हो सकता है। आगे चलते हैं। एक दिन सब लोग बैठे थे कि चतुराई पर चर्चा चल पड़ी। बड़ी बहू ने कहा, पिताजी, घर में चतुर लोगों की कमी नहीं है, यदि मौका मिले तो यह बात सिद्ध हो सकती है। मगर मगर क्या बहू? उत्सुकता से ससुर जी ने पूछा। मैं बताती हूँ पिताजी, उनमें से मंझली बहू ने कहा। दीदी कहना चाहती है कि छोटी के सामने किसी को अपनी योग्यता सिद्ध करने का अवसर ही नहीं मिलता।
हर मामले में आप उसकी ही राय लेते हो और काम सौंपते हो, इसलिए चतुराई का श्रेय उसे मिल जाता है। पिताजी, जब तक दूसरे लोगों को अवसर नहीं मिलेगा, वे अपनी योग्यता भला कैसे सिद्ध करेंगे? तो ये उनकी जो समस्या थी, वो उन्होंने अपने पिताजी से शेयर करी कि आप जो हैं, वो छोटी बहू को काम देते हैं, उससे समस्या सम, बताते हैं और वो उसका समाधान करती है तो आपको लगता है वो ही समझदार है। तो, तो देखिए पिताजी की क्या स्थिति हुई। हम्म पिताजी गंभीर हो गए क्योंकि बुज़ुर्ग व्यक्ति थे, समझदार व्यक्ति थे, समझ गए कि परिवार में फूट पड़ने लगी है। तो उन्होंने सोचा, समझ गए कि परिवार में सब कुछ ठीक नहीं है। कुछ क्षणों तक वे सोचते रहे। अचानक ही उनकी दृष्टि एक कोने में ठाकुर जी की प्रतिमा के सामने जलती धूप बत्ती पर स्थिर हो गई और तुरंत ही उन्हें बहुओं की परीक्षा लेने का उपाय सूझ गया। वे बोले, आप लोगों को अपनी योग्यता सिद्ध करने का अवसर दिया जाएगा। यानी जो उनकी समस्या थी उसकी समाधान करने के लिए वो तैयार हो गए कि सबको अवसर मिलेगा कि सब अपनी योग्यता सिद्ध करके दिखाएँ। छोटी बहू बीच में नहीं आएगी, यानी कि हम छोटी बहू को मौका नहीं देंगे, पहले आप लोगों को सबको अपनी योग्यता सिद्ध करने का मौका मिलेगा। ठीक है पिताजी, तीनों बहुएँ प्रसन्न हो उठी। कहिए, हम क्या करें? मुझे इस धूप बत्ती का दो हाथ धुआँ चाहिए। पिताजी ने ये कहा उन तीनों बहुओं से कि मुझे इस धूप बत्ती का दो हाथ धुआँ चाहिए। उन्होंने कोने में जलती हुई धूप बत्ती की ओर संकेत करके जब ये बात कही तो जो भी ये कार्य करेगा, उसे छोटी बहू से भी ज़्यादा चतुर समझा जाएगा, पिताजी ने ऐसा कहा। ससुर जी का प्रश्न सुनकर तीनों बहुओं की सिट्टी पिट्टी गुम। यह कैसी मूर्खतापूर्ण परीक्षा है? भला धुआँ भी कभी नापा जाता है? मगर कोई ना कोई युक्ति तो लगानी ही थी। उन्होंने हाथ से धुआँ नापने की कोशिश करी, किंतु धुआँ भला कैसे नपता? वे तो ऊपर उठता और बलखाए सांप की तरह इधर उधर लहरा जाता। सुबह से शाम हो गई, मगर कोई धुआँ ना माप सका। तो जब ये ऐसा जब ये चल रहा था तो उस समय जो परिवार के जो बाकी सदस्य थे, वो सब देख रहे थे कि वो तीनों की तीनों किस तरह की हरकतें कर रही हैं या कैसे कोशिश कर रही हैं उस धुएँ को मापने की, लेकिन असफल थी। तो इसलिए बाकी के सब मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। जब वे तीनों थक हार कर बैठ गई तो उनमें से छोटी वाली बोली, पिताजी, धुएँ को नापना हमारी दृष्टि में असंभव है। हाँ यदि छोटी वाली इस कार्य को कर देगी तो हम उसे अपने से चतुर मान लेंगे। यदि मगर यदि वह वह भी अगर इसे नहीं नाप सकी तो आप उसे भी हमारे समान ही समझें। यानी कि जो आप उसको इम्पोर्टेंस ज़्यादा देते हैं या जो आपके मन में ये जो विचार है कि वो ज़्यादा समझदार है तो उसमें आप उसको फिर हमारे बराबर ही मानिएगा। ससुर जी ने छोटी की तरफ़ देखा क्यों छोटी, क्या तुम्हें यह चुनौती स्वीकार है? मैं भी कोशिश कर सकती हूँ पिताजी। वो अपने स्थान से उठी और उठकर विनम्रता से उसने सिर झुकाकर पूछा, मैंने सदा आपके आदेश का पालन किया है, इस बार भी करूँगी। वो घर के अंदर गई और अपने कमरे से जब वो बाहर लौटी तो हाथ में हाथ लंबी एक नली थी। छोटी बहू ने धूप बत्ती से उठते हुए धुएँ पर उस नली का मुँह लगा दिया। धुआँ नली में भरने लगा। कुछ ही देर में पूरी नली धुएँ से भर गई। फिर उसने कपड़ा ठूसकर नली का मुँह बंद कर दिया। फिर उसे ससुर जी की ओर बढ़ाकर बोला, लीजिए पिताजी, दो हाथ धुआँ। ससुर ने मंद मंद मुस्कुराते हुए नली से नली को देखा और उससे नली ले ली। फिर बहुओं की ओर देखा, सभी के सिर झुके हुए थे। इसलिए क्यों झुके हुए थे आप बता सकते हैं? इसलिए झुके हुए थे क्योंकि उन्होंने अपने सास ससुर की ऊपर संदेह किया था कि वो छोटी बहू को ज़्यादा प्यार करते हैं और सम्मान देते हैं और उसे ही ज़्यादा समझदार समझते हैं, जबकि समझदार तो हम भी हैं। लेकिन अब जो बात थी वो सारी की सारी समझ में आ गई थी। तो ससुर ने मंद मंद मुस्कुराते हुए नली ले ली और फिर बहुओं की ओर देखा और देखा तो सबके सिर झुके हुए थे। तो उन्होंने कहा, बात है अपनी समझ की योग्यता किताबों से नहीं मिलती, यानी अपनी जो समझदारी है उससे अगर आप काम लेते हो तो आप ज़रूर सफल होगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई ज़्यादा पढ़ लिख जाए तो वो ज़्यादा समझदार हो जाता है या उसमें वो ज़्यादा बुद्धिमान है। तो उन्होंने कहा कि यह अपनी समझ की योग्यता किताबों से नहीं मिलती, विद्यावान होना अलग बात है और चतुर होना अलग, यानी ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। आप किताबें पढ़ के ज्ञान अर्जित कर सकते हो, लेकिन चतुर, चतुराई आपके अंदर ही होती है, तो चतुर होना अलग। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कि अपनी बाबा हनुमंत लाल जी के लिए श्री हनुमान चालीसा में विद्यावान गुणी अति चातुर। आइए अपने पुस्तकीय ज्ञान को व्यवहारिक ज्ञान के साथ जोड़कर चातुर्य भी जीवन में लेके आए। तो इस तरह से ये कहानी बड़ी ही मज़ेदार कहानी थी, मुझे तो बहुत पसंद आई। आई होप आप लोगों को भी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को कहानी पसंद आई तो आप इसे ज़रूर अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में सबके साथ शेयर कीजिएगा, ताकि अगर किसी के मन में, परिवार में किसी दूसरे प्रति व्यक्ति के प्रति ईर्ष्या या द्वेष की भावना हो तो वो ख़त्म हो सके, उन्हें ये समझ में आ सके कि अगर किसी व्यक्ति को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जा रही है तो इसका इसका मतलब ये है कि उसमें कुछ ना कुछ ऐसा गुण होगा जिसके कारण उसने अपनी वो जगह बनाई है। तो चलिए अगली कहानी में आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक मैं चलती हूँ और जाने से पहले अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब बटन को दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ शेयर कीजिए। और स्वस्थ रहिए और इस कोरोना महासंकट में हम सब लोगों को एक साथ मिलकर इसका सामना करना है। निराशा को बिल्कुल भी अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए। अगर आप लोग अपने चारों तरफ पॉजिटिविटी का माहौल रखेंगे तो हम इस कोरोना की जंग को भी जीत लेंगे। चलती हूँ, धन्यवाद।